पिछले एक साल से जब से कोरोना शुरू हुआ है मैं समय समय पे आपके बीच में आके सभी तत्थियों को परिस्थितियों को इमानदारी के साथ आपके सामने रखता रहा हूँ आपसे चर्चा करता रहा हूँ एक चीज हम लोगोंने हमेशा गांठ बांध के रखे ही आपको कभी गलत अथ्या नहीं दिये आपसे कभी जूट नहीं बोला जो था आपके सामने रख दिया अगर स्थिति अच्छी थी तो भी आपको बताया स्थिति खराब थी तो भी आपक के बिना जनता के साथ के बिना अकेले इस आपदा से सरकार सामना नहीं कर सकते हैं जनता का सहयोग और जनता की सहभागिता इस पूरे संघर्ष में बेहत जरूरी है और जब तक जनता को सच नहीं बताया जाएगा सारे तथ्थे जनता के सामने नहीं रखे जाएंगे तब जनता की भागिदारी सुनिश्चत करना असंभव था इसी दे हमने हर चीज आपके सामने रखी हमने टेस्ट नहीं कम होने दिये आज दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं मैं तो यह कहूँगा कि अगर प्रती दस लाख की पॉपुलेशन पे देखा जाए तो शायद पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टेस्ट दिल्ली में हो रहे हैं मैंने देखा कि कई जगों पे उन्होंने टेस्ट कम कर दिये टेस्ट कम कर दिये तो केस कमाने लग गए इस तरह से तथ्यों के साथ कई जगे हेर फेर करने की कोशिश की गई हमने ऐसा नही किये, उल्टे कम करने के वज़े हमने दिल्ली में टेस्ट कई गुणे बढ़ा दिये, आज लगबग एक लाख टेस्ट दिल्ली में डेली हो रहे हैं, हमने मौत के आंकड़े आप से नहीं छुपाए, जितनी मौते होती थी, हमने सब आपके सामने रखे, इमानदारी से रखे अगर ज्यादा हो रही थी तो ज्यादा बताई, कम हो रही थी तो कम बताई, कितने बेट्स हैं, कितने आईस्यू बेट्स हैं, क्या परिस्थितियां हैं, हर चीज आपके सामने इमानदारी के साथ रखे, और इसी वज़े से जब भी हमने कड़े निरने लिये, हमें आपका पूरा सहयोग मिला, दिली की जनता का पूरा सहयोग मिला, मैं हमेशा कहता हूं कि हमारी दिली एक परिवार है, दिली के दो करोड लोग एक परिवार है, और जब परिवार में कोई आपदा आती है, तो सारे परिवार के लोग मिलके उसका सामना करते हैं, अब भी हम सभी मिलक के इसका सामना करेंगे, पहले भी जीत हुई थी, अब भी जीत होगी, आज दिल्ली में क्या परिस्थिती है, पिछले 24 घंटे में दिल्ली में लगबग 23,000 केस आये हैं, उसके पिछले 24 घंटे में लगबग 25,000 केस आये थे, तो पिछले 3-4 दिन से रोज हम देख रहे हैं, लगबग 25,000 के करीब केस आ रहे हैं, पॉजिटिविटी बहुत जादा बढ़ गई है, संक्रमन दर बहुत जादा बढ़ गई है, दिल्ली के अंदर अस्पतालों में उपलब्ध, बेड्स की भारी कमी हो रही है, डेली 25,000 अगर पेशेंट्स आएंगे, तो कोई भी विव अस्था चरमरा सकती है, दिल्ली के अंदर बेड्स की भारी कमी हो रही है, आईस्पतालों में लगबग खतम हो गए है, आज सुबह मैं एप पे देख रहा था, सौ से भी कम आईस्पतालों में बज़े हैं, ऑक्सीजन की भारी कमी हो रही है, कल हमने सेंट्रल गौर्वर्म अक्सीजन लगबग खतम हो गई, वो बोले जी हम तो बहुत बुरी तरह से डर गए, बहुत बड़ा हाथसा हो सकता था, इधर उधर हाथ पर मारके किसी तरह से उन्होंने कहीं से ऑक्सीजन का इंपिजाम किया, दवाईयों की कमी हो रही है, रेमडेसेविर दवाई की खा परिस्थिती बताईये, तो दिल्ली के अंदर करोना की परिस्थिती काफी गंभीर है, अभी तक हमने दिल्ली के अंदर हेल्थ सिस्टम को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया, दिली में चौति वेव आईये है, पहली वेव पिछले साल जून में आये थी, जिसमें पच्छिस हजार के करीब केस आये थे। दुनिया के कई शहर ऐसे हैं, बड़े-बड़े देशों के विक्सित देशों के शहर, जहां छे हजार केस आये तो उनका पूरा हेल्थ सिस्टम चरमरा गया, कॉलाप्स कर गया। दिल्ली में साड़े-ाथ हजार केस आये, पिछली बा तक पहुंच गया है, हमारा हेल्थ सिस्टम अब बहुत ज़्यादा तनाव में है, मैं यह नहीं कहूंगा कि हमारा हेल्थ सिस्टम अभी कॉलाप्स किया है, लेकिन आज हमारा हेल्थ सिस्टम बहुत ज़्यादा तनाव में है, किसी भी हेल्थ सिस्टम के अपनी सीमाई होत महला क्लिनिक पॉली क्लिनिक बनाए है बहुत बड़े स्तर के उपर स्वास के खित्र में काम हुआ है यही कारने कि आज 25,000 केस के उपर भी दिल्ली का सिस्टम चल रहा है लेकिन अब इसके बाद अगर तुरंत कुछ कठोर कदम नहीं उठाए गए तो यह सिस्टम कलाप्स कर सकता है और अगर हिल्थ सिस्टम कलाप्स कर गया तो मुझे डर है कहीं बहुत बड़ी तरासदी नहों जाए जैसे हम ने बताया कि कल एक अस्पताल में ऑक्सिजन बिलकुल खतम हो गई थी और बहुत बड़ी तरासदी होते होते बची मैंने वीडियो देखे हैं तस्वीर दिल्ली को उस किसम की तरासदी से बचाया है वैसा नहीं होने लिया आज सुबह 11 बजे मेरी और एल जी साब की मीटिंग हुई और इन सारे पहलूं के उपर सारी परिस्थिती के उपर काफे विस्तार से बात्चीत होई और उस बात्चीत के बाद हमें ये लगा कि दिल्ली क्या हेल्थ सिस्टम बड़ी मात्रा में और अधिक पेशेंट्स अब लेने में असमर्थ है अगर हमने अभी लॉकडाउन नहीं लगाया तो कहीं ऐसा नहों की बड़ी तरासदी हो जाए हम किसी भी हालत में दिल्ली को उस परिस्थिती में नहीं ले जाना चाहते जहां कॉ कुछ दिन के लिए लॉकडाउन लगाना ज़रूरी है तो आज रात को दस बजे से अगले सोमवार को सुबह पांच बजे तक छे दिन के लिए दिल्ली में लॉकडाउन लगाया जा रहा है इस दौरान जाहिर है कि जो जो essential services हैं वो जारी रहेंगी खाने पीने की medical विवस् जाते तो लोगों की शादियां संपन हो लेकिन केवल 50 लोगों के gathering के साथ संपन हो उसके लिए लग से पास दिये जाएंगे इसके बारे में अभी थोड़ी देर में detailed order जारी हो जाएगा कि कौन कौन सी चीजे जारी रहेंगी और कौन सी चीजों पर पाबंदी रहेंगी मै पारे लिए निरने लेना असान नहीं था क्योंकि मैं समझ सकता हूं कि लोगडाउन के दौरान किस तरह से लोगों के रोजगार खतम हो जाते हैं लोगों की कमाई खतम हो जाती है और खासकर सबसे गरीब तब के लिए तो यह बेहद मुश्किल होता है जो दिहारी करके रो माथ जोड़ के अपील करना चाता हूं यह छोटा सा लोकडाउन है छे रिन का डिली छोड़के मत जाईएगा आपके आने जाने में इतना समय खराब हो जाएगा इतनी उरजा खराब खराब होती है दिली में रहिए मुझे उम्मीद है कि यह छोटा लोकडाउन हो और छो तो जल्दी इस मुझसीबत से छुटकारा पाएंगे मैं आपको यकीन दिलाता हूँ सरकार आपका पूरा ख्याल रखेगी मैं हूना मुझे पर भुरूसा रखे मेरी दिल्ली के सभी नागरिकों से अपील है कि ये निरने हमने बहुत मुश्किल से लिया है आप सब लोग जानते हैं कि मैं लॉकडाउन के सक्त खिलाफ रहा हूँ हमेशा से मैंने लॉकडाउन का विरूद किया है मेरा ये मानना है कि लॉकडाउन से करोना खतम नहीं होता लॉकडाउन से करोना की स्पीड कम हो जाती है मेरा हमेशा यह मनना है कि अगर किसी भी शहर या राज्य की स्वास्त विवस्था अपनी सीमा तक पहुँच जाए तो lockdown लगाना जरूरी हो जाता है ताकि patients का number कम हो जाए ताकि health system को और दुरुस्त किया जा सके ये जो 6 दिन का lockdown हम लगा रहे हैं जो 6 दिन हम ले रहे हैं आपसे इन 6 दिनों के अंदर हम बहुत बड़े स्थर के उपर और दिल्ली में बैड्स की विवस्था करेंगे केंदर से हम मदद मांग रहे हैं उनसे लगातार संपर्क में हैं केंदर सरकार हमारी मदद भी कर रही है, उसके लिए हम केंदर सरकार के शुक्र गुजारें, उनसे ऑक्सीजन की विवस्था करेंगे, दवाईयों की विवस्था करेंगे, इस लॉकडाउन के समय को हम इन सब चीजों के लिए इस्तिमाल करेंगे, मेरी अप सब लोगों से है कि लॉकडाउन का पूरी तरह से पालन करें घर से बाहर इस दौरान ना निकलें पहले भी हमने कई कठिन निरने लिए और आपने मेरा पूरा साथ दिया मुझे पूरी उमीद है आज भी आप मेरा साथ देंगे हम मिलके इसका मुकाबला करेंगे और जरूर जीतेंगे